हेलो फ्रेंद्स, वेलकम टो शिवानिस किचन, आज मैं आप लोगों को अनार और चुकंदर का जूस पीने के फायदों के बारे में बताऊंगी अनार और चुकंदर का सेवन तो आपने किया ही होगा लेकिन क्या आपने कभी अनार और चुकंदर मिक्स जूस का सेवन किया है अनार और चुकंदर मिक्स जूस का सेवन स्वास्ते के लिए काफी फायदेमन माना जाता है क्योंकि अनार और चुकंदर दोनों ही पोशक तत्वा से भरपूर होते हैं अनार और चुकंदर के जूस का सेवन करने से शरीर में खून की कवी नहीं होती है साती कई और स्वास्थे संबंदी समस्याई भी दूर होती है क्योंकि अनार में विटमिन C, आयरन, मैंगनेशियम, पोटेशियम, फॉसफोरस, सेलिनियम और जिंक भरपूर मातर में पाया जाता है तो वही चुकंदर में पोटेशियम, जेंक, केलशियम, आयोडीन, मैंगनेशियम, फॉसफोरस, आयरन जैसे तत्व मौजूद होते हैं जो स्वास्ते के लिहाज से काफी लाबडायक साबित होते हैं तो आएए जामते हैं अनार और चुकंदर का जूस पीने से होने वाली फायदो के बारे में बलेट प्रेशर की समस्या होने पर अनार और चुकंदर की जूस का सेवन करना काफी फायदय मन माना जाता है क्योंकि इस मिश्रण में पोटेशियम और मेंगनिशन जैसे तत्व पाये जाते हैं जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं जिससे हार्ट संबंदी ब्मारियों का जोखिम कम होता है अनार और चुकंदर दोनों ही पोशक तत्रों से भरपूर होते हैं इसलिए अनार और चुकंदर का जूस का सेवन करने से इम्मिलिटी मजबूत होती है जो आपको वाइरस और बैक्टेरिया से सुरक्षित रखने में मदद करते हैं अनार और चुकंदर के जूस का सेवन स्किन को भी कई लाप पहुचाता है क्योंकि अनार और चुकंदर दोनों ही विटमिन से भरपूर होते हैं जो दाग धबो जुर्यों जैसी समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं साथ ही इसके सेवन से तोचापर निखार भी आता है अनार और चुकंदर के जूस का सेवन पेट के लिए भी काफी फायदिमन माना जाता है क्योंकि अनार और चुकंदर फाइबर से भरपूर होता है जो पाचन तंदर को मजबूत बनाता है और कब्ज, एसडिटी, अपा जैसी समस्याओं को दूर करने में भी मदद करता है शरीर में एनरजी की कमी महसूस होने पर अनार और चुकंदर के जूस का सेवन फायदिमन माना जाता है क्योंकि अनार और चुकंदर एंटी उक्षिडन गुनों से भरपूर होते हैं जो दिल को स्वस रखने में और दिल सम्बंदी बिमारियों की जोखिम को कम करने में मदद करते हैं अगर आपके शरीद में खून की कमी है तो आपको अनार और चुकंदर के जूस का सेवन करना चाहिए क्योंकि अनार और चुकंदर आयरन से भरपूर होते हैं जो शरीद में हुमोगलोबिन के सर को बढ़ाने में मददगार सावित होते हैं तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरे ये वीडियो थोड़ा सभी हेलफूल लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब सरूर कीचिएगा धन्यवाद